हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने प्यारे से YouTube channel Mohit Pandey classes पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग इन दिनों कर रहे हैं क्लास टेंथ में मैथ का चैप्टर नंबर फोर द्विघात समीकरण, और इसके लास्ट वाले वीडियो में हम लोगों ने एक्सरसाइज 4.3 के कुछ क्वेश्चन किए थे और आज हम लोग आगे के क्वेश्चनों की बात करेंगे इस वीडियो में। ओके, तो अब जो क्वेश्चन शुरू होने वाले हैं ये लैंग्वेज वाले क्वेश्चन हैं आज से प्यारे, और ये क्वेश्चन बच्चों को समझ में नहीं आते हैं जल्दी, बच्चे बहुत कंफ्यूज रहते हैं। लेकिन नहीं प्यारे, आज के बाद आपको सबसे ज्यादा मजा आएगा मैथ में लैंग्वेज वाले क्वेश्चन सॉल्व करने में। क्यों? क्योंकि ऐसा तरीका मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे क्वेश्चनों को समझा जाए, कैसे उनका समीकरण बनाया जाए और कैसे खट से देखते ही आंसर लाया जाए। आपको बहुत मजा आने वाला है प्यारे। आपने सोचा नहीं होगा कि मैथ को इस तरीके से भी पढ़ा जा सकता है। मेरे चांद सितारों, आपने जो सपना देखा है मैथ में नब्बे प्लस लाने का, वो आपका सपना जरूर पूरा होगा। अगर आप हमारे साथ जुड़ोगे तो आपका ये सपना जरूर पूरा कराऊंगा प्यारे। बस दो तीन चैप्टर और हम लोग करने के बाद में पिछले चार पांच सालों में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं बोर्ड एग्जाम में, वो पूरी आपको एक सीरीज चलाई जाएगी, सारे क्वेश्चन आपको उसमें दिए जाएंगे प्यारे। उस सीरीज को अगर आप लोग देखते हैं तो आपको 90 प्लस लाने से कोई भी नहीं रोक पाएगा मेरे चांद सितारों। तो चलिए आज हम लोग बात करते हैं अपने 4.3 के बचे हुए क्वेश्चन की। चलिए, तो क्वेश्चन आपको स्लाइड पे दिख रहा होगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर, थ्री तो हमने कर लिया था। ये क्वेश्चन बोल रहा है थ्री वर्ष पूर्व, तीन वर्ष पूर्व कि थ्री वर्ष पूर्व, तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम अब से पांच वर्ष पश्चात आयु के व्युत्क्रम का योग एक बटे तीन है, उसकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। मेरे चांद सितारों, कुछ पल्ले पड़ा नहीं पड़ा? दो बार, चार बार, पांच बार, दस बार पढ़ो, लेकिन जब तक समझ में ना आए क्वेश्चन तब तक रुको मत। अब इसमें आपको दो तीन शब्द के बारे में पता होना चाहिए। व्युत्क्रम एक शब्द आपको दिखा है, व्युत्क्रम का मतलब समझो। जैसे लिखा हुआ है आपका एक बटे पाँच, ठीक है, और एक दूसरी संख्या लिखी है पाँच, तो इसका क्या मतलब, ये लिखा हुआ है एक बटे पाँच, और इसका क्या मतलब, ये भी लिखा है पाँच बटे एक, ठीक है। अब पूछा जाए आपसे कि एक बटे पाँच का व्युत्क्रम बताओ, तो व्युत्क्रम में कुछ नहीं करना है प्यारे, बस मुड़वा का नीचे कर देना है, गोड़वा का ऊपर कर देना है, कुछ पल्ले पड़ा उल्ट देना है। व्युत्क्रम का मतलब उठाई के भैया उल्टा कर दो, तो पाँच बटे एक बटे पाँच का व्युत्क्रम आपसे कहा जाए तो पाँच बटे एक बताओगे आज के बाद, और पाँच बटे एक का व्युत्क्रम कहा जाए तो आज के बाद आपका जवाब होगा एक बटे पाँच। तो मेरे चांद सितारों, अगर आपसे कहा जाए वन अपॉन एक्स का व्युत्क्रम, तो आप क्या बताओगे आज के बाद, यक्स अपॉन वन। और अपॉन में वन लिखने की कोई जरूरत नहीं, इसलिए आप डायरेक्ट कहना कि केवल वन अपॉन एक्स का व्युत्क्रम क्या होगा, यक्स होगा। तो व्युत्क्रम शब्द आपको पता चल गया। आपको लैंग्वेज वाले क्वेश्चनों में जो शब्द होते हैं ना, गणित के कुछ ऐसे शब्द होते हैं कि जिनके बारे में अगर आपको नहीं पता तो क्वेश्चन कभी समझ ही नहीं पाओगे, आंसर को तो भैया बहुत दूर छोड़ो भी। और चलिए अब ये आयु वाला क्वेश्चन है, तो इसको करने का ये तरीका आपको बताता हूं कि जो आपको ना पता हो, जैसे जो आपको ज्ञात करना हो, पहला काम आप ये करिएगा हमेशा कि उसको आप मान लेना। तो इसमें हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है रहमान की वर्तमान आयु। तो पहला काम आपका ये होगा कि आप पहले मानिए इसको, क्वेश्चन नंबर फोर है ये, आप मानिए, क्या मानेंगे आप, माना रहमान की वर्तमान आयु एक्स वर्ष। क्लियर है? माना रहमान की वर्तमान आयु एक्स वर्ष, हमें नहीं पता था इसलिए मैंने एक शब्द लिखा इसमें माना। हमने मान लिया कि रहमान भाई साहब जो हैं वो यक्स वर्ष के हैं अभी। आगे देखो अब क्या कह रहा है, आप क्वेश्चन को पढ़ो। तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु। अब इसमें क्या क्या कंडीशन कह रहा है उस कंडीशन को पढ़ो, समझो और वहीं से आप समीकरण बनाओगे। कैसे बनेगा देखो, एक शब्द क्या मिला है, ती, एक आपको यहाँ पॉइंट कि तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु। अब तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम का मतलब क्या हुआ कि तीन वर्ष पूर्व रहमान की जो आयु है उसका उल्टा, व्युत्क्रम का मतलब कि उसका उल्टा। तो हमें तो यही नहीं पता कि तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु क्या थी, तो पहले इसका तो पता लगाओ मेरे चांद सितारों। तो तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु क्या होगी, अब देखो तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु। अब ध्यान से समझो, पूर्व का मतलब हुआ पहले, या पश्चात का कहा जाए तो पश्चात का मतलब भी पहले। अगर आपसे कहा जाए कि आप अभी भैया सौ साल के हो और तीस वर्ष पहले आप कितने वर्ष के थे, तो कैसे निकालोगे? आपकी जो वर्तमान आयु कही गई है सौ वर्ष, उसमें से आप तीस को कर देंगे माइनस, तो बचेगा सत्तर। ठीक है, तो अगर पहले की आयु आपको निकालनी हो तो क्या करोगे आप, वर्तमान आयु में से जितने वर्ष कहा जाए उतना आपको माइनस कर देना है। तो क्या कहा गया है कि तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु, तो अभी जो वर्तमान आयु है रहमान की वो कितनी है मुझे नहीं पता था, इसलिए हमने माना था कि वर्तमान आयु यक्स है। तो तीन वर्ष पूर्व कितनी होगी, एक्स में से तीन को घटा दो, तो तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु कितनी, एक्स माइनस तीन वर्ष। कुछ मैंने अपने मन से किया, कुछ नहीं किया अपने मन से। अब आगे देखो, आगे और कुछ बोला है, पांच वर्ष पश्चात, पांच वर्ष पश्चात आयु के व्युत्क्रम, पांच वर्ष पश्चात। अब पश्चात शब्द आया, पश्चात या बाद का मतलब एक ही हुआ, पश्चात मतलब बाद में, या आपको शब्द मिलेगा पश्चात, और कभी कहीं कहीं क्वेश्चन में लिखेगा बाद, और एक शब्द है जैसे अभी यहाँ आया पूर्व, पूर्व या पहले, ये दो शब्द जब मिलेगा तो आपको हमेशा माइनस करना रहेगा। ये दोनों शब्द आप अपनी खोपड़िया में समा लो भैया, खूंटा गाड़ के बांध लो कि जब कभी भी गणित में आपको पूर्व या पहले शब्द दिखेगा तो आप समझ जाना कि हमें माइनस करना है यहाँ पे, और जब कभी भी आपको पश्चात या बाद शब्द दिखेगा तो आप समझ जाना कि हमें इसमें प्लस करना है मेरे चांद सितारों। तो पांच वर्ष पश्चात क्या होगा, पांच वर्ष पश्चात रहमान की आयु, ये डैश डैश कर दिया कि ये रहमान भी यहाँ लिखा जाएगा, यहाँ की यहाँ आयु, ठीक है। क्या होगा, x प्लस पाँच वर्ष। अब यहाँ पर अभी आपको कंफ्यूजन है कैसे ये लिख दिया मैंने। आपसे मैंने कहा कि आप अभी मान लो बीस वर्ष के हो और पांच वर्ष बाद आप कितने वर्ष के हो जाओगे, बीस प्लस पांच बराबर पच्चीस वर्ष के हो जाओगे। आप अभी मान लो पचास वर्ष के हो, दस वर्ष के बाद आप कितने वर्ष के हो जाओगे, तो कैसे पता होगे, पचास में दस को ऐड करोगे। तो ऐसे तो हमने भी किया यहाँ पे, पांच वर्ष पश्चात मतलब पांच वर्ष बाद रहमान की आयु कितनी होगी, तो जो वर्तमान आयु है रहमान साहब की उसमें आप क्या करिए, पांच को जोड़ दीजिए, बस ये हो गया पांच वर्ष पश्चात रहमान की आयु। अब आगे देखो, अब हम चलेंगे प्रश्नानुसार, तो आप लिखिए मेरे चांद सितारों, क्या लिखेंगे, प्रश्नानुसार। प्रश्नानुसार क्या होगा, प्रश्न कह क्या रहा है पहले ये भी तो देखो। तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम। अब तो आपको पता चल गया कि तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु कितनी, x माइनस तीन वर्ष, तो इसका व्युत्क्रम क्या होगा, इसका व्युत्क्रम ऐसे समझो, अभी अभी मैंने समझाया है कुछ ही देर पहले आपको, क्या किसी चीज का व्युत्क्रम का मतलब उल्टा करना। ये x माइनस थ्री लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या कि ये x माइनस थ्री अपॉन में वन भी लिखा हुआ है, ठीक है। अपॉन में वन लिखा नहीं जाता, वो लिखा रहता है, सबको दिखता है। अगर ध्यान से देखो तो लकड़ी का चश्मा लगवा लो भैया, ना दिखात हो जो। अब देखो x माइनस थ्री का व्युत्क्रम आपसे कहा जाए तो x माइनस थ्री का व्युत्क्रम क्या होगा, one upon x minus three, one ऊपर x माइनस थ्री नीचे। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, वन, ये क्या हुआ, चल नहीं रहा है, चलो कोई बात नहीं, one upon x minus three, ये हो गया तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम। अब आगे देखो बच्चा, तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम अब से पांच वर्ष पश्चात आयु के व्युत्क्रम। अब अब पांच वर्ष पश्चात आयु कितनी, x प्लस पांच, तो इसका भी व्युत्क्रम आपको बताना है। तो इसका व्युत्क्रम क्या होगा, इसका व्युत्क्रम होगा one upon x plus five. आगे देखो, क्वेश्चन पढ़ते रहो और अपना भैया पेन चलाते रहो। पांच वर्ष पश्चात आयु के व्युत्क्रम का योग एक बटे तीन है। देखो तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम अब से पांच वर्ष पश्चात आयु के व्युत्क्रम का योग, मतलब इन दोनों की आयु का योग, योग का मतलब जोड़ क्या है, एक बटे तीन है। मतलब इन दोनों को अगर जोड़ेंगे तो वो एक बटे तीन के बराबर है। ये क्वेश्चन कह रहा था। यहां से अभी आपकी समीकरण बनेगी और उसको आप लोग सॉल्व करके आंसर लाएंगे। कैसे आएगा अभी देखिएगा बच्चा। चलिए अब इसको सॉल्व करिए। पहला काम क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे। अब जैसे क्वेश्चन नंबर थर्ड किया था हम लोगों ने ना, सेम टू सेम क्वेश्चन बन गया है। एलसीएम लीजिए, तो एलसीएम क्या आएगा, x माइनस थ्री और x प्लस फाइव, ये आ गया आपका एलसीएम। ठीक है प्यारे। अब देखो, अब यहाँ पर सॉल्व करना बच्चों को थोड़ा कठिन लगता है, तो होगा क्या, जैसे ये लिखा हुआ है तो आप इन दोनों को ब्रैकेट में लिख दिए, ये एलसीएम हो गया, गुणा के रूप में लिख दो एक साथ सबको। अगर यहाँ पर कोई और होता है एक टर्म ना, तो उसको भी ऐसे लिख लेते हैं यहाँ पे, हमेशा ऐसे करना। अब क्या करना है कि देखो ये आपकी एक भिन्न, एक भिन्न ये है, तो पहली भिन्न का जो आपको नीचे दिख रहा है उसको क्या कहते हो, हर, डिनोमिनेटर, ऊपर जो कह, रहता है उसको अंश कहते हो, न्यूमरेटर। तो आपको क्या करना है, पहली वाली भिन्न का जो हर है उसको पकड़िए। देखिए जो आपने एलसीएम लिया है उसमें है वो कि नहीं है, होगा, हमेशा होगा, हमेशा होगा। तो x माइनस थ्री है आपका ये हर और जो एलसीएम में है x माइनस थ्री उसको आप लोग ढक लेंगे। उसके अलावा जो कुछ भी बचेगा आप उसको क्या करिएगा, पहली वाली भिन्न का जो अंश होगा उसके साथ गुणा कर देना। यही तो भिन्न आपको बताई गई थी करने के लिए बचपन में, तीन चार में जब पढ़ते थे बच्चा, याद करो बचपन, तो x प्लस पाँच का जब गुणा आप एक में करोगे तो क्या आपको मिलेगा, आपको x प्लस पाँच ही मिलेगा, क्योंकि आप लोग समझदार हो कि कितनी बड़ी से बड़ी कितनी छोटी से छोटी संख्या का गुणा एक से करने पर हमें वही चीज फिर से मिलता है, कोई उसमें बदलाव नहीं आता। अब यहाँ प्लस है तो यहाँ प्लस लगा दो, माइनस होता तो माइनस लगा देते, इसका काम खत्म। दूसरी वाली भिन्न है one upon x plus five, इसमें आपको डिनोमिनेटर को पकड़ना है, हर को पकड़ना है। हर क्या है, x प्लस पाँच। अब लासा जो आपने एलसीएम निकाला है, देखिए वहां पर x प्लस पाँच है, बिल्कुल है और हमेशा रहेगा, तो उसको छोड़कर जितना भी आपका बच रहा है उस सबको ये दूसरी वाली भिन्न का जो अंश है उसके साथ कर दीजिए गुणा, तो बचा क्या, x माइनस थ्री। तो x माइनस थ्री का एक में गुणा करोगे तो भैया क्या मिलेगा, x माइनस थ्री ही मिलेगा, x माइनस थ्री और इक्वल में वन अपॉन थ्री चलेगा आपका। अब देखो, अब इसको सॉल्व करो, x प्लस पाँच, नहीं इससे क्या मतलब, ये x और x टू एक्स, और पाँच में से तीन जाएगा प्यारे तो बचेगा दो, ठीक है, और इस पूरे के बटे में क्या चलेगा, अब देखो नीचे इसको आप लोग गुणा करिए, पहले x का गुणा x से करिए तो x स्क्वायर, फिर x का पाँच से तो प्लस पाँच एक्स, और फिर माइनस तीन का x से तो माइनस तीन एक्स, फिर माइनस तीन का प्लस पाँच से तो माइनस पंद्रह, और बराबर में एक बटे तीन। यहाँ तक क्लियर है प्यारे? अब देखो थोड़ा और एक स्टेप सॉल्व करो, two x plus two upon में एक्स स्क्वायर, फाइव एक्स में से थ्री एक्स जाएगा तो कितना बचेगा, प्लस टू एक्स और माइनस पंद्रह बराबर एक बटे तीन, ठीक है। अब तिरछा गुणा करिए, इसका इधर और इसका गुणा इधर, क्रॉस मल्टीप्लाई कहते हैं ना इसको, तिरछा गुणा। तो तीन का गुणा इन दोनों के साथ पहले करिए, तो तीन का गुणा जब दो एक्स से करोगे तो क्या मिलेगा आपको, तीन दूनी छः एक्स प्लस तीन दूनी छः बराबर, इस पूरे का गुणा हमें एक से करना है तो ये एज इट इज हमें फिर से वही चीज़ मिलेगा, x square plus two x minus fifteen. यहाँ तक क्लियर है। अब इन सबको भैया इधर आप बुला लो, ठीक है, चलिए अब ये सब इधर जाएंगे, इधर बचेगा जीरो, तो आप लिख लो इधर जीरो। अब इधर है क्या पहले से, उसको पहले लिखो, x square plus two x minus पंद्रह, और छः एक्स इधर जाएगा तो माइनस छः एक्स, और छः इधर जाएगा तो माइनस छः, ठीक है। अब देखो, अब एक्स स्क्वायर आप लिखो एक्स स्क्वायर और two x minus six x, तो ये आपस में माइनस हो जाएंगे, बचेगा क्या फोर एक्स और माइनस के साथ फोर एक्स। देखो घटाने का तरीका क्या होता है भैया, घटता कब है, जब चिन्ह विपरीत होते हैं ना। अब ये माइनस में है, ये प्लस में, तो आपस में घटेंगे, और छः बड़े में से छोटे को घटाया जाता है, तो छः में से दो एक्स को घटाओगे बचेगा चार एक्स। चिन्ह उसका लगाया जाता है जो बड़ा होता है, बड़ा है छः, तो इसलिए छः के सामने माइनस था, हमने माइनस लगा दिया, ठीक है। ये सब बात तो आप जानते ही हो बच्चा। अब माइनस पंद्रह और माइनस छः कितना होगा, माइनस इक्कीस जुड़ जाएगा भैया, और बराबर में इधर जीरो बचेगा ना, तो उस जीरो को हम इधर लिख दे रहे हैं, इससे आपके आंसर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, आंसर आपका सेम टू सेम वही आएगा, ठीक है। ये आपके पास समीकरण आ गई है। अब इसको आप लोग तीन तरीके से सॉल्व कर सकते हो, तीनों तरीका मैंने आपको बता रखा है द्विघात समीकरण को हल करने का। पहला तरीका गुणनखंड विधि, दूसरा तरीका पूर्ण वर्ग विधि, और तीसरा भैया तरीका कि चाहे जैसा द्विघात समीकरण हो सबको बर्बाद कर देता है भैया चंद सेकंडों में, द्विघाती सूत्र, जिसको श्रीधराचार्य सूत्र भी कहते हैं। तो हम भैया इसको श्रीधराचार्य सूत्र से ही सॉल्व करते हैं, जल्दी से हो जाएगा, ठीक है। चलिए, उसके लिए हमें ए बी और सी की वैल्यू की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो सबसे पहला काम आपका क्या है, ए बी सी की वैल्यू पता करिए। ए क्या होता है, ए होता है एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक तो कुछ दिख नहीं रहा है, तो इसलिए जब कुछ ना दिखे तो आप हमेशा क्या कर रहे हैं, वहां पर एक होगा, जब कुछ नहीं होगा तब एक। और बी, बी क्या होता है, एक्स का गुणांक, तो एक्स का गुणांक चार दिख रहा है, तो बी बराबर चार, और यहां पर आपने गलती कर दी, चार नहीं होगा, माइनस चार होगा, चिन्ह सहित चलना है, इसलिए मैंने कुछ बोला नहीं, चुपके से केवल कह दिया चार, कि आप लोग भी देखें क्या पढ़े हो। अब सी, सी क्या होता है, कांस्टेंट, अचर पद, जिसमें यक्स नहीं होता है ना, तो ये आपका इक्कीस, लेकिन माइनस इक्कीस चिन्ह सहित लेकर चलो। सी क्या है आपका माइनस इक्कीस। अब आप लोग जानते हैं क्या द्विघाती सूत्र, x equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon में टू ए। ये है आपके पास द्विघाती सूत्र, जिसको श्रीधराचार्य सूत्र भी आप लोग प्यार से कहते हो, ठीक है। अब देखो, अब ए बी सी सबकी वन वैल्यू जो है उसको उठाओ और पटक दो इसी सूत्र में बच्चा। चलिए पटकते हैं हम लोग, पटकने में तो आप लोग माहिर हो ही। Minus B, minus B, B की वैल्यू क्या है, माइनस फोर है और plus minus under root B square, और बी क्या है, माइनस चार है, तो माइनस चार का होल स्क्वायर और minus four into A, A की value one into C, C है माइनस ट्वेंटी वन, इसको बढ़ा लो अपॉन में two A, two into A, A की वैल्यू है वन, तो इसलिए यहाँ पे हमने लिख दिया वन। आगे चलो, माइनस माइनस प्लस, तो ये प्लस चार हो जाएगा और plus minus under root minus चार का वर्ग तो ये सोलह होगा। किसी भी माइनस की संख्या का वर्ग हमेशा प्लस होता है प्यारे, तो प्लस सोलह हो गया और माइनस एक माइनस यहाँ है तो माइनस माइनस प्लस और चार का गुणा करिए तो चार एकम चार, चार दूनी आठ भैया, चौरासी मिल गया बटे में दो। आगे देखो क्या होगा, प्लस चार प्लस माइनस अंडर रूट दोनों जुड़ जाएगा, चार और छः दस, एक बचा और आठ और दो दस, सौ बटे में दो, तो x बराबर चार प्लस माइनस ये सौ, सौ भैया किसका वर्ग होता है, दस का वर्ग होता है ना। सौ को क्या लिख सकते हो, जैसे देखो आपको वर्गमूल पढ़ाया गया है प्यारे कि जैसे अंडर रूट में लिखा है ना सौ, तो इसको आप क्या लिख सकते हो, अंडर रूट दस गुणे दस, ठीक है। तो अंडर रूट में अगर अंडर रूट के अंदर सेम संख्या लिखी हुई है गुणे गुणे के रूप में ना, तो क्या होता है वो बाहर निकाल लेते हैं उसको, अंडर रूट हट जाता है वहां से, गायब हो जाता है। जानते हो भैया सौ किसका वर्ग है, दस का वर्ग है, तो इसलिए अब यहाँ पर भैया बाहर कौन निकलेगा, दस और बटे में दो, ये हो गया आपका। अब एक बार आप प्लस लेकर सॉल्व करो, एक बार माइनस, तो प्लस लेने पर ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास दो चिन्ह हैं, प्लस और माइनस, फार्मूले में होता है प्लस माइनस, दोनों चिन्ह हमें लेकर चलना पड़ता है। लास्ट में आप लोग क्या करिएगा, एक बार प्लस लेकर सॉल्व कर लीजिएगा, एक बार माइनस। तो प्लस लेने पर देखिए क्या होगा, x बराबर फोर प्लस, यहाँ पर दो चिन्ह था, अब यहाँ पर केवल हम प्लस लेंगे अभी, तब देखेंगे क्या होगा, दस और चार चौदह बटे दो, दो एकम दो, दो सत्ते चौदह, तो यक्स बराबर सात। ठीक, अब क्या करिए, अब एक बार आप लोग माइनस लेकर सॉल्व करिए, माइनस लेने पर, माइनस लेने पर क्या होगा, x इक्वल टू चार, अब यहाँ पर हमने प्लस लिया था केवल, अब यहाँ पर माइनस लेंगे केवल, माइनस दस बटे में दो, तो चार में से दस में से चार घटाएंगे बचेगा छः, दस बड़ा है, दस के सामने माइनस लगा है इसलिए माइनस छः बचेगा बटे में दो, दो एक कम दो, दो तिया छः, माइनस तीन बटे एक, मतलब x बराबर माइनस तीन, ठीक है। और ये आंसर हो नहीं सकता क्योंकि हम क्या निकाल रहे हैं, हम आयु ज्ञात कर रहे हैं, और किसी की आयु बच्चा कभी माइनस में होगी? आपसे कहा जाए आप माइनस दस वर्ष के हो, ऐसा कभी होता है प्यारे? नहीं होता, ये आंसर कभी हो ही नहीं सकता। तो इसको आप लोग छोड़ देंगे, हटाओ, कोई काम ही नहीं है इसका। आपका फाइनल आंसर क्या होगा ये, तो आप लोग लिखेंगे क्या, अतः, अतः रहमान की वर्तमान आयु सात वर्ष है, ठीक। ये आपका फाइनल हुआ क्वेश्चन। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन भैया हो गया और बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्यारे। इसको आप लोग अगर एक चक्कर में ना समझ में आवे बच्चा तो दोबारा से वीडियो देख लियो थोड़ा सा, ठीक है, जल्दी जल्दी। तो इसलिए आप लोग हल्के में मत लेना प्यारे, बड़ा मज़ेदार क्वेश्चन है। इस टाइप के क्वेश्चन आपको मिलेंगे ज़रूर देखने को बोर्ड एग्जाम में। तो पहले इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं साइड हो रहा हूँ, ले लिया। चलिए तो मेरे चांद सितारों, आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं। हमारा आपका सफ़र यहीं तक था आज, और नेक्स्ट वीडियो में आपको क्वेश्चन नंबर फाइव को मैं कराऊंगा। ओके, तो आज का ये क्वेश्चन अगर आपको मजा आया हो भैया सॉल्व करने में तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यहाँ पर आपको क्लास टेंथ की मैथ का डेली वीडियो मिलता है। ओके, तो आपका जो 90 प्लस का सपना है बोर्ड एग्जाम में वो जरूर पूरा होगा। आप हमारे साथ जुड़िए रहिए, ऐसे ही प्यार अपना बनाए रखिए। ओके, तो हम लोग मिलेंगे एक नए वीडियो में। Bye bye, see you.